जय श्री कृष्णा। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि रात में 12 बजे के बाद तंत्र साधना बढ़ जाती है। इसके साथ ही नकारात्मक शक्तियां भी घरों में प्रवेश कर जाती है और अगर आपके घर में भी आपको नकारात्मक शक्तियों का आभास होता है तो आप मात्र एक गिलास पानी से पता कर सकते हैं कि आपके घर में भूत प्रेत है या नहीं। दोस्तों, आपको ये सुनकर बड़ा अजीब लग रहा होगा कि how is this possible. तो आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। यदि आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर ले। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको ये जान लेना चाहिए कि यदि आपके घर में ऐसी घटनाएं हो रही है तो आपके घर में भूतों का साया है। ऐसा कहा जाता है कि जब किसी मनुष्य की दुर्घटना या आत्महत्या के कारण मृत्यु हो जाती है, उसकी आत्मा भटकती रहती है। और दोस्तों, ये भटकती आत्मा कहीं आपके घर में तो नहीं घूम रही है। ये सब जानने के लिए हम आपको पहले कुछ ऐसे संकेतों के बारे में बताने जा रहे हैं जो इस बात की ओर इशारा करती है कि आपके घर में भूतों का साया है या फिर नहीं। दोस्तों, ध्यान से सुनना। पहली बात, घड़ी में नई बैटरी या सेल डालने के बाद भी आपकी घड़ी बिल्कुल नई फ्रेश है, फिर भी घड़ी का बार-बार रुकना, यानी घड़ी एक निश्चित समय पर रुक जाती है, तो आपको समझ लेना चाहिए कि आपके आसपास कोई नकारात्मक ऊर्जा है। और इसके अलावा आपको आपके जीवन से जुड़ी किसी दुर्घटना या किसी व्यक्ति की याद दिलाती हो जो इस दुनिया में नहीं है, तो यकीनन उस व्यक्ति की आत्मा आपको कुछ कहना चाहती है, ये आपको समझ जाना चाहिए। दूसरी बात, रात में आवाज़ें सुनाई देना। अगर रात के समय किसी के चलने की, किसी व्यक्ति के पैरों की आहट या फिर दरवाजे पर दस्तक की, कोई भी सामान गिरने व पायल की आवाज़ सुनाई देती है तो समझ जाइए आपके घर में किसी नकारात्मक शक्ति का वास है। तीसरी बात, तितलियों का झुंड दिखाई देना। हमारी पौराणिक कथाओं एवं मान्यताओं के अनुसार तितलियां उन प्राणियों या जीवों की प्रतीक है जो मर चुके हैं और एक शरीर से दूसरे शरीर में जाने के लिए एक छोटी यात्रा कर रही है।
अगर किसी व्यक्ति की मृत्यु के बाद यदि आपको तितलियों का झुंड उड़ता हुआ दिखाई दे तो समझ जाना चाहिए कि आपका करीबी मनुष्य जिसकी मृत्यु हो गई हो वो अब दूसरी दुनिया की यात्रा पर निकल चुका है। चौथी बात, आपको काली परछाई का दिखना। मान लीजिए रात के समय आपको कोई काली परछाई दिखाई दे रही है और आपको आपके आसपास कोई भी दिखाई ना दे तो सचेत हो जाइए कि आपके घर में आपके अलावा कोई और भी है और वो आपसे बात करना चाहता है। दोस्तों, पांचवी बात, कंप्यूटर का अपने आप चालू हो जाना। ऐसी घटना के बारे में एक बार बताया गया है कि एक ऑफिस में एक साथ सारे कंप्यूटर एक साथ चालू हो गए और उन सभी कंप्यूटर्स में कुछ ना कुछ चलता हुआ पाया गया। वैसे ही यदि आपके घर में भी बंद कंप्यूटर में ऐसा कुछ देखने को मिले तो समझ जाना चाहिए कि कुछ ना कुछ नकारात्मक या कोई घटना घटित होने वाली है। छठी बात, जानवरों का अजीब व्यवहार। जैसे आपके घर के पालतू जानवर कुत्ता, बिल्ली आदि कुछ अजीब व्यवहार करने लगे या फिर रात के समय रोने की आवाज़ें निकालने लगे तो समझ जाना चाहिए कि आपके पालतू जानवर चाहे कुत्ता हो या बिल्ली, वो आपके घर में अन्य जीव या साये की मौजूदगी का एहसास करा रहा है। सातवीं बात, रोने की आवाज़ आना। दोस्तों, मित्रों, आपको यदि देर काली रात में किसी के रोने की आवाज़ें या सिसकियां लेने की आवाज़ें सुनाई देती है तो ये समझ जाइए कि कोई दुखी आत्मा आपके घर में वास कर चुकी है जो बहुत ज़्यादा परेशान है। आठवीं बात, अलग-अलग आवाज़ों को महसूस करना। अगर आपको अपनी आवाज़ अपने ही कानों में सुनाई दे रही तो समझ जाना चाहिए कि कोई आपसे कुछ कहना चाहता है। दोस्तों, कभी-कभी आप मोबाइल फ़ोन पर बात कर रहे होते हैं तो बात करते-करते आपके कानों में ऐसा कुछ सुनाई दे रहा होता है कि कोई और लोग यानी आसपास में और लोग बातें कर रहे हैं, जैसे पाँच दस आदमी एक साथ बैठकर बातें कर रहे हैं या उनकी आवाज़ें आपको आधी सुनाई दे रही है, जैसे मान लो आपसे कुछ कहना चाहता हो तो समझ जाना चाहिए कि कोई आपसे कुछ कहना चाहता है। तो अगली बार यदि आप इन बातों को, इन आवाज़ों को सुने तो एक कदम आगे बढ़कर जानने की कोशिश करें तो आपको या तो पूरी बात सुनाई देगी या फिर उससे जुड़ी जानकारी पता चल जाएगी। नौवीं बात, यदि लगातार आपको कोई देख रहा हो, ऐसा कई बार होता है जब हमें ऐसा लगता है कि हम रास्ते रास्ते चल रहे हैं या अपने घर में घूम रहे हैं तो ऐसा हमें लगता है कि कोई हमारा पीछा कर रहा है या लगातार कहीं से हमें देख रहा है, परंतु जब हम पीछे मुड़कर देखते हैं तब वहाँ कोई नहीं होता। यदि ऐसा होता है तो समझ जाना कि आपके लिए सही संकेत नहीं है। दसवीं बात, बिजली के बल्ब का जलना और बुझना। आपको बता दें कि आध्यात्मिक गुरुओं एवं मनोवैज्ञानिकों का मानना है कि आत्माओं का इलेक्ट्रिसिटी यानी बिजली पर नियंत्रण होता है। आपने कभी-कभी देखा होगा कि आपके घर का बिल्कुल नया बल्ब भी कभी-कभी अजीबो-गरीब तरीके से जलता है और बंद होता है। ये सब किसी आत्मा की मौजूदगी का प्रमाण हो सकता है। तो प्रिय मित्रों, अभी तक आपने जाना कि आपके घर में यदि भूत प्रेत है तो आपको कौन-कौन से संकेत मिलते हैं या कौन सी घटनाएं होती है, परंतु अब हम आपको बताएंगे कि आप एक गिलास पानी से कैसे पता कर सकते हैं कि आपके घर में भूत है या नहीं। दोस्तों, इसके लिए आपको रात के समय एक गिलास पानी लेना है। याद रखें कि गिलास कांच का होना चाहिए जिसमें से पानी साफ दिखाई दे, और उसमें दो चम्मच नमक के साथ आपको वाइट विनेगर को अच्छे से मिलाकर डाल देना है। एक बार फिर से सुन ले, दो चम्मच नमक के साथ वाइट विनेगर, वाइट विनेगर को अच्छे से मिलाकर डाल देना है। फिर उस गिलास को घर में ऐसे स्थान पर रखना है जहां आपको नकारात्मक ऊर्जा का ज़्यादा से ज़्यादा आभास होता है, यानी आपको ऐसा महसूस होता है कि यहाँ पर कुछ हो सकता है। उसके बाद उस गिलास में अगली सुबह तक पानी गंदा या पीला पड़ जाए तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा का वास है। और यदि पानी जैसा है वैसा ही रहता है तो समझ लेना कुछ भी नहीं है।
दोस्तों, लेकिन इतना ही नहीं, जब आप अपने घर में आंगन में पोछा मारते हैं तो बाल्टी में मात्र एक चुटकी नमक डालकर पोछा लगाए तो घर की सारी नकारात्मक ऊर्जा नष्ट हो जाती है। इसके अलावा घर में हमेशा गूगल पीला सरसों एवं लोबान जलाए और इसका धुआं पूरे घर में दिखाए, इससे बहुत लाभ होगा। दोस्तों, इसके अलावा अगर आप चाहो तो बाजार से रॉक साल्ट नामक एक बल्ब आता है, वो लेकर आ सकते हैं और अपने घर में हमेशा उसे लाइट के साथ यानी बिजली के साथ जलाए रखें। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो सभी के साथ शेयर जरूर करना। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।